बहुमत में आते हैं अपने तरीके से जीने लगते हैं अपने तरीके से नीतिया बनाने लगते हैं अपने तरीके से सारी चीजें उलट पुलट कर देते हैं हम देश के हालात बहुत खराब है साथियों इस गंभीरता को समझे नागरिक चुनता है सरकार को यही इतिहास है यह तेस की जंता नहीं समझेगी, कौन समझेगा, ऐसे सरकार को बदलने की जरुरत है, और आप अपनी माझों के लिए, ज्यायोंचित माझों के लिए, आप अपनी आवाज उठाएए, आप अपनी आवाज को मजबूत किजिए, और एकी कृत और एक जूट रहे किसी तरह का तफ़र का नहीं होना चाहिए साथियों क्योंकि ब्यार मादमिक सिक्षक संग का इतिहास संगहरसों का इतिहास है बलिदानों का इतिहास है कुर्बानियों का इतिहास है इस बात को आपको समझने की जरूरत है या इसा नहीं है कि आज है और चल चला जाएगा उनाइस सो पचीस में इसकी अस्थापना हुई है और आपको फक्र होना चाहिए या दो बेक्ती किदारनाथ पॉंडे और फिर सक्तुरगन बावू दो दस असी में सरकारी करन हुआ इस होना चाहिए और अभी असो को आरून बावू ने कहा क्या कहा कि उनको पीड़ा है कि मैं अपने नौनी हालों को बेतनमान दिला कर रहूंगा यह देखिए मजबूत जब नीव कहरी होती है अस्तंभी मजबूत होता है आपको ठक्र होना चाहिए या दो नेता अगर कसम खा और है और यही नितिश कुमार की सरकार और यही व्यासर कार हम दोंको सुप्रीम को बेज दिया 2015 मिनों था नियोजित ृपलत को व्यतनमान देंगे और यह जह करेंगे इन्होंने नहीं किआ लगातार पत्रवाजी लगातार पत्राचार लगाता विधान पडिये सब्सक्राइब आज उठाते रहे कि दारनात पांडे और उनके साथ यो ने ये पुछ नहीं सुना और आज अंतिम समय में है हम आपके बीच यही कहने के लिए आए हैं अर उन बाबू यही कहने के लिए आए हैं अप घबडाये मत आप आपको मजबूत किजिए और घर की बात अगर कोई है तो वो आप अपने दिल में रखिए अलग से बात किजिए लेकिन बाहर और फिर जहां मुल्यांकन हो रहा है वहां जाके आप तमाम लोगों तमाम साक्यों को वह काम करने से रोकिए अगर वह काम कर लेंगे क्योंकि अनंद किसोर को यह पता है यह पता है अनंद किसोर को पिछला इतिहास आप लोगों को पता है कि कि तना घोटा लावाजी हुआ किस तरह रिजल्ट हुआ वह पढ़ेसान हो गया था एक आएस और इसलिए विहार सरकार पर दवाब बनाने की जरूरत है आपके विधायक इन्हों ने कहाना है कि हमारे महासची और हमारे अध्यक्च ने किस तरफ खसाते हैं तो यह एक अलग सवाल है लेकिन आपको यह जानना होगा आपका बिहार सरकार का मंत्रा है नीतीज कुमार नहीं चलाते हैं मंत्री नहीं चलाते हैं अगर नितीश कुमार को खुपडी होता और उनके मंत्रियों को होता अब तक बेतनमान मिल गया होता यह तमाम चीजे वहां के नौकर साही चला रहे हैं यह बिरोक्राट्स चला रहे हैं और बिरोक्राट्स की पूरी चाल को यह मान्य के दारनात कांड और सत्तुरगनबारू समझते हैं इसलिए हम लोग हम लोग आसानुवी थे हैं कि आपको बेतन मान मिलेगा यह मिलेगा और कल से अपने पूरे जीला टीम के साथ आप एक जूता के साथ हर जगह निकले यह उदाहरन बनेगा कटिहार कटिहार उदाहरन बनेगा कि ये जालियाँ वाला बाग यह आसुतोस पार्क यॡवी सहीद के बारे मिन्हों ने बताया हम लोगों को पता नहीं था या वी सहीद के नाम पर हुआ है और जालियाँ वाला बाग में भी भगत सिंग पैदा हुआ। कल से ददन को और पाशक जी को आप लोग एक एक भगत सिंग के विचारों के साथ लड़ाई लड़िये और कटिहार की ये बाते हम राज में लखेंगे अन्य जीलों में लखेंगे आपकी एक भूता का मिसाल कायम हो इनी चंद सब्दों के साथ अपनी बात को समाप गरना चाहेंगे कि आज की रात बहुत कर्म है आज की रात नम जैंद आएगी तुम उठो तुम उठो सब उठो इसी दिवार में कोई खड़की खुल जाएगी इसी दिवार में कोई खिर्की खुल जाएगी। इहारता आपसी सारी एक चीजों को खुल करें।